Welcome students, हमारे Career Counseling के Video Lectures की सीरीज में आपका फिर से स्वागती Students, Domestic Careers याने भारतीय careers को discuss करने के बाद आज बारी है International Careers के बारे मात करने की Yes, ऐसे careers जिनका Global Acceptance है और वैसे भी आजकल तो एक craze बन चुका, एक फिनॉमेना बन चुका है बच्चे विदेशों में जाकर सेटल होना चाते हैं, पढ़ाई करना चाते हैं लाखों रुपए खर्च करते हैं, आए उसके exam clear करनी है उसके बाद set की exam दिनी है, वहां की university में जाके पढ़ना है सोचिए, just imagine करिए, एक ऐसा curriculum, एक ऐसी degree है, कैसी qualification जो आपको 179 countries, I repeat, 179 countries में करियर दे देती है, गजब का करियर देती है और दुनिया की सबसे reputed universities से आती है मैं बात कर रहा हूँ students ACC, Association of Certified Chartered Accountants, UK का CA 1904 में British Parliament के दोरा बनाया गया एक कोर्स, दुनिया के 179 countries में accepted कोर्स है जिस तरह से भारत का Chartered Accountancy है, बस वेसाई, लेकिन उससे बहुत आसान, बहुत बहुत आसान ये कोर्स कौन कर सकते हैं, Commerce graduates कर सकते हैं, जिनका become complete है, वो भी कर सकते हैं जो 12th pass out करने के बात देना चाते हैं, वो भी कर सकते हैं, उसी के साथ-साथ, वो बच्चे, जो CA inter-complete कर चुके हैं याने IPCC complete कर चुके हैं, वो भी दे सकते हैं, तो आज का lecture बहुत important है, इसलिए ध्यान से सुए Students, ACCA global career है, इसकी registration आप इंडिया में बैटके कर सकते हैं, सबसे बड़ा advantage ACCA के अपने खुद के partner institutes हैं, जिनके वहाँ से आप coaching भी ले सकते हैं याने ऐसा नहीं है कि आपको पढ़ाई करने के लिए किसी में निर्भर रहना पड़ेगा, इनके खुद के ही partner centers हैं, जिनके तुम आप coaching ले सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं सबसे बड़ा advantage है, हर quarter में exam, दूसरा सबसे बड़ा advantage अपनी पसंद के subjects का exam तो आए जानते हैं, इसमें कितने papers हैं, exam का pattern क्या होता है, और कैसे इसी clear करना पड़ता है, तोटल बड़ा 13 papers हैं, अगर आप 12 के बाद exam देना शुरू करोगे, तो पहले 3 papers, I repeat, पहले 3 papers 100% MCQ-based objective papers हैं, उसके बाद जो next 6 papers हैं, वो 60-40, यानि 60% descriptive, 40% MCQ, और आखरी के जो 4 papers हैं, वो 100% descriptive papers हैं, सब की सब exams online होती हैं, और आता है सबसे वड़ा advantage, advantage ये हैं, कि आप exams अपनी convenience के हिसाब से दे सकते हैं, आपको कोई भी group follow करने की दिक्कत नहीं है, आपकी जिनी तयारी, उतने exam दीजिए, safe or example, कि आप 2 exams के लिए prepared हैं, इस quarter 2 exam clear कर दीजिए, next quarter आप 1 exam दे opinions के आधार पर अपने course को तयार करें, इस course के अंदर 3 साल का, यानि 36 मैने का internship, work experience mandatory होता है, और यहां पर ही सबसे बड़ा advantage मिलता है, पहले 9 paper खतम कर लेने के बाद, आप कभी भी अपना internship शुरू कर सकते हैं, और यहां पर आप सोचिएगा और imagine करिएगा, इंडिया में रह 18 to 20 thousand रुपीर पर मन्त is paid to interns, students ये global career होने के साथ साथ एक rewarding career भी है, और एक बड़ी चीज, European Union of Accountants, ये एक European Union की संस्ता है, इन्हों ने एक order pass किया है कि next year से, possibly next year से, they are going to make mobility of accountants free in the Europe, मतलब Europe के जितने भी accountants है, वो किसी भी country से कहीं भी जाकर काम कर सकते हैं, तो अगर आपके पास ACC है, 29 countries of Europe will welcome, students, गजब का career है, गजब के prospects है, सारे commerce graduates को करना चाहिए, कितना जादा और कैसा ratio है वो भी समझते हैं, जो इसका fundamental level है, basic level, उसका pass out ratio है 68%, और जो इनका professional level है, वहाँ पे pass out ratio है 55%, याने passing ratio is extremely है, तो career वहाँ भी गजब का ले लेते हैं, One more important point, that many students don't know about ACC, many students miss out on ACC, आप ACC के लिए साथ ही, कोई भी qualification continue कर सकते हैं, तो आपके उपर कोई बर्डन नहीं है, कि आपका ACC चल रहा है, तो आप दूसरी कोई qualification नहीं कर सकते हैं, आप parallelly दूसरी qualification भी कर सकते हैं, Also, कि students को कितने paper देने पड़ेंगे, जो बच्चे 12th standard के बाद direct ACC लेना चाहते हैं, पूरे के भूरे 13 paper, जो बच्चे अपना become खतम करने के बाद देना चाहते हैं, Exemption of first four papers, मतलब fundamental level के चार papers का exemption, जिन बच्चों ने inter-CA complete किया है, CA final के attempts दे के ठग गए हैं, दो attempt दे दिए, CA final दिकर नहीं होगा, उनको भी पहले 9 में से सिर्फ paper number 5 और paper number 7 ही देना पड़ेगा, बाकी के 7 exams से उनको exemption, और अगर कोई Chartered Accountant ACC करना चाहता हो, तो उसको fundamental level, पूरा का पूरा exam, सिर्फ professional level की 4 exams क्लियर करनी पड़ेगी, that's it, a global career welcomes you, आप जैसी exam खतम करेंगे, आप ACC affiliate बन जाएंगे, प्लस अगर आपका internship complete है, और एक basic management module complete है, you are an ACCA member, then the world is waiting for you, पूरी दुनिया में आपकी value है, ACCA की requirement कितनी बढ़ रही है, every year, the demand of ACCA graduates is increasing by 12%, so a flourishing career awaits you, जाए और फटा फट ACCA के लिए enroll करिये, अगर आपको ACCA पसंदाया होता, thank you so much students,